सो फ्रेंड्स, स्वास्थ्य विभाग Health department में NHM के थ्रू एक बार फिर से वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। इसमें दोस्तों वेरियस अलग अलग पोस्ट आप लोगों के लिए यहाँ पे शामिल कर ली गई। इसमें एएनएम के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, इसके साथ साथ STAFF NURSE की भी यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। कुछ यहाँ पे साइकेट्रिक नर्स, तो ये पोस्ट भी जो है STAFF NURSE के अलावा भी इसमें यहाँ पे शामिल आप लोगों की यहाँ पे की जा रही। लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है, PHARMACIST की वैकेंसी भी यहाँ पे आ चुकी है। इसके साथ साथ यहाँ पे और भी पोस्ट हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। S T S senior treatment supervisor की पोस्ट है, एस टी एल एस ठीक है, सीनियर ट्रीटमेंट लैब सुपरवाइज़र, ये भी पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। इसके साथ साथ यहाँ पे मैनेजर जैसी पोस्ट भी है, कुछ यहाँ पे I T I level पे भी पोस्ट हैं, तो मैकेनिक जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे आ चुकी है। हेल्थ विजिटर की पोस्ट है, सुपरवाइज़र की पोस्ट है, और भी वेरियस अलग अलग पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। सभी वैकेंसीज़ की हम लोग यहाँ पे बात करें तो करीब करीब 50 प्लस पोस्ट पे ये रिक्रूटमेंट आपका यहाँ पे जारी हुआ है। इनमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे और इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट आपको कहाँ मिलेगा और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको फॉर्म के साथ भेजने हैं, फॉर्म आपको ऑनलाइन भेजना है या फिर ऑफलाइन भेजना है, तो ये भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और यदि ऑफलाइन भेजना है तो कौन से एड्रेस पे भेजना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, ए टू जेड सभी जानकारी कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है और NHM स्वास्थ्य विभाग की सभी वैकेंसी की जानकारी आगे भी पाते जाएं। पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बोला कि लगभग पचपन नंबर ऑफ वैकेंसी 55 यहाँ पे रहेंगी, पचपन पदों पे ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया है। अलग अलग 20 यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। और जैसे कि मैंने आपको बोला कि इसके लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो यहाँ पे नीचे आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी इसी पीडीएफ फाइल में आपको यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। और ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा तो वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखिए, इसकी यहाँ पे हेडिंग पढ़े। ये जो वैकेंसी है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन NHM के अंतर्गत है। संविदा के आधार पर ये नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हुआ। NHM का यहाँ पे लोगो भी है, कार्यालय जिला स्वास्थ्य समिति कोडरमा। तो दोस्तों स्टेट हेल्थ सोसाइटी कोडरमा, तो NHM JHARKHAND का ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। एक वर्ष की अवधि के लिए आप लोगों को जो है संविदा के आधार पे ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे मिलने वाली है। जल्दी से आप लोग यहाँ पे इसकी जो है क्वालिफिकेशन और पोस्ट वाइज जानकारी देख लीजिए। तो STAFF NURSE की पोस्ट है छब्बीस पद है। इसके बाद स्टोर कीपर की पोस्ट है, इसमें एक पद है। मैकेनिक की पोस्ट है, इसमें भी एक पोस्ट है। डेटा मैनेजर की पोस्ट है, दो पोस्ट है।
काउंसलर की पोस्ट है, दो पद हैं। एएनएम के देखिए अलग अलग पोस्ट हैं, तो दो और तीन, तो करीब करीब यहाँ पे एएनएम के पाँच पद आपके इसमें यहाँ पे रहेंगे। STFNURSE के अलावा जैसे कि मैंने आपको बोला कि साइकेट्रिक नर्स की पोस्ट भी है, तो इसमें एक पद है। STFNURSE की और भी पोस्ट है, एक पद यहाँ पे शामिल किया जा रहा। PHARMACIST, तो PHARMACIST के लिए भी एक पोस्ट है। एएनएम की भी यहाँ पे दोस्तों एक पोस्ट है। STS और STLS, ठीक है, सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइज़र, तो पाँच पद है। और सीनियर ट्रीटमेंट लैब सुपरवाइज़र, तो दो पोस्ट आपके लिए भी शामिल कर ली गई। लैब टेक्नीशियन की भी यहाँ पे वैकेंसी है, तो एक पद है। कोऑर्डिनेटर की पोस्ट है, एक पद है। Supervisor, accountant, TVHB, MTS और कंसल्टेंट, तो सभी में देखिए एक एक पोस्ट आपके यहाँ पे शामिल कर ली गई। पचपन पदों पे रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी हुआ। और देखिए कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको दे दिया गया, अलग अलग कैटेगरी वाइज ये वैकेंसी है। और यदि आपकी कैटेगरी में वैकेंसी नहीं है तो आप लोग अनरिजर्व से भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ये आपको मालूम भी होगा। नहीं मालूम है तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, अनरिजर्व से भी आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। STFNURSE की जो पोस्ट है इसमें आपको जीएनएम का डिप्लोमा चाहिए, ठीक है, और झारखंड नर्सिंग काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन भी मांगा जा रहा है। स्टोर कीपर की जो पोस्ट है डिप्लोमा फार्मेसी में चाहिए, दो से तीन वर्ष के अनुभव के साथ। रेफ्रिजरेटर मैकेनिक की जो पोस्ट है आईटीआई का कोर्स मांगा जा रहा है, दो से तीन वर्ष के अनुभव के साथ। डेटा मैनेजर की पोस्ट है, तो इसमें अलग अलग क्वालिफिकेशन के यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं। BSc IT, BSc computer science, A level का सर्टिफिकेट कोर्स है, आईटीआई, ठीक है, और ग्रेजुएशन कोर्स है एक वर्ष के डिप्लोमा कंप्यूटर के साथ, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा भी है कंप्यूटर में, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दो वर्ष का अनुभव जो है कंपलसरी इसमें आपको चाहिए। न्यूट्रिशनल की यहाँ पे पोस्ट है काउंसलर की, आ, मास्टर कोर्स न्यूट्रिशन में चाहिए एक वर्ष के अनुभव के साथ, कंप्यूटर की नॉलेज और गुड डेटा मैनेजमेंट स्किल्स ये भी आपके पास होना चाहिए। एएनएम की पोस्ट है दोस्तों, देखिए एएनएम की जो पोस्ट है सिंपल एएनएम का सर्टिफिकेट कोर्स है, झारखंड नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो कैंडिडेट्स एएनएम के कोर्स के साथ साथ झारखंड नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन रखते हैं और डिप्लोमा रखते हैं कुकिंग, होटल मैनेजमेंट, केटरिंग में आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। और दो वर्ष का वर्किंग एक्सपीरियंस है कुकिंग में, ठीक है, वो कैंडिडेट्स भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। साइकेट्रिक नर्स की भी यहाँ पे पोस्ट है, तो पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री चाहिए, एमबीबीएस डॉक्टर्स भी अप्लाई करें। तीस से पैंसठ साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई। STFNURSE की पोस्ट है तो तीन वर्ष का डिप्लोमा जीएनएम का आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा, झारखंड नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन भी मांगा गया। PHARMACIST की पोस्ट है, डिप्लोमा फार्मेसी में आपको चाहिए और फार्मेसी काउंसिल में आपको झारखंड का रजिस्ट्रेशन भी चाहिए और इंटरनेट और एमएस ऑफिस की कंप्यूटर की नॉलेज आपको यहाँ पे आना चाहिए। एएनएम की पोस्ट यहाँ पे देखिए और है, सेम टू सेम वही क्वालिफिकेशन है। एएनएम का सर्टिफिकेट कोर्स जो भी आपका कोर्स है, रजिस्ट्रेशन भी झारखंड के अंतर्गत काउंसिल का आपके पास होना चाहिए। एस टी एस की पोस्ट के लिए आपके पास यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेशन का सर्टिफिकेट कोर्स चाहिए, कम से कम दो वर्ष का हो, बैचलर डिग्री चाहिए। इसमें आपको सैनिटरी इंस्पेक्टर वाले कैंडिडेट्स भी, कोर्स वाले कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। टू व्हीलर ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए और टू व्हीलर को चलाना भी आपको यहाँ पे आना चाहिए। और कोई और क्वालिफिकेशन है तो आपको यहाँ पे प्राथमिकता मिलेगी, तो ये आप लोग इसमें यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद एस टी एल एस, तो एम एल टी कैंडिडेट्स आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। टू व्हीलर ड्राइव करना आना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए, कंप्यूटर कोर्स भी मांगा जा रहा है और प्रेफरेंस दी जाएगी आर एन टी सी पी के अंतर्गत अगर आपके पास एक वर्ष का, कम से कम एक वर्ष का आपके पास यहाँ पे अनुभव है। लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी भी है, ट्वेल्थ आप लोग पास हैं, डिप्लोमा रखते हैं एम एल टी में, ठीक है, इक्विवेलेंट कोई डिप्लोमा के समकक्ष कोई और आपके पास क्वालिफिकेशन है आप लोग भी अप्लाई करें। और प्रेफरेंस उन कैंडिडेट को दी जाएगी जिसके पास R N T C P, sputum smear, microscopy, इनके तहत एक वर्ष का आपके पास यहाँ पे अनुभव है और हायर क्वालिफिकेशन है तो और भी आपको यहाँ पे प्राथमिकता मिलेगी। कोऑर्डिनेटर जैसी पोस्ट भी है, पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स एक वर्ष के अनुभव के साथ आप लोगों से यहाँ पे मांगी जा रही। सुपरवाइज़र की पोस्ट भी है, ग्रेजुएशन कोर्स कंप्यूटर में आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट कोर्स और permanent two wheeler driving licence ये आपके पास होना चाहिए। टू व्हीलर को ड्राइव करना भी आपको आना चाहिए। आर एन टी सी पी का आपके पास यदि अनुभव है दो वर्ष का, आप लोग अप्लाई करें। पाँच वर्ष का भी है, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अकाउंट्स की पोस्ट है इसमें अकाउंटेंट की, तो ग्रेजुएशन कॉमर्स में आपको चाहिए दो वर्ष के अनुभव के साथ और अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का काम भी आप लोगों को आना चाहिए, इसमें भी आपको यहाँ पे अनुभव मांगा गया है। हेल्थ विजिटर की पोस्ट है, ग्रेजुएशन कोर्स चाहिए, ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो, M P W, L H V, A N M, health worker certificate है और हायर कोर्स है हेल्थ एजुकेशन में, काउंसलिंग में, ये सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ट्यूबरक्लोसिस हेल्थ विजिटर, ठीक है, ये कोर्स भी अगर आपके पास है आप लोग भी अप्लाई करें। दो वर्ष का आपके पास, सॉरी दो महीने का आपके पास यहाँ पे कंप्यूटर का कोर्स भी आपके पास होना चाहिए और सैनिटरी इंस्पेक्टर का ट्रेनिंग कोर्स है तो आपको प्राथमिकता मिलेगी इस पोस्ट के लिए। इसके बाद सुपरवाइजर की पोस्ट है, ग्रेजुएशन कोर्स, टू व्हीलर को ड्राइव करना आना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, एक्सपीरियंस हेल्थ प्रोग्राम के अंतर्गत है तो आपको प्राथमिकता मिलेगी। कंसल्टेंट की पोस्ट है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री जूलॉजी में चाहिए, एंटोमोलॉजी में चाहिए, लाइफ साइंस में चाहिए, किसी में भी हो आप लोग इसमें अप्लाई करें। एक्सपीरियंस भी इसमें आप लोगों से यहाँ पे मांगा गया है। तो ये सभी पोस्ट हैं, इसके लिए देखिए आपको यहाँ पे आयु सीमा भी आपको बता दी गई है, तो आपकी अपनी कैटेगरी के हिसाब से एज लिमिट देख लीजिए। ये, ये वाला जो सेक्शन है ये पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए है और ये वाला जो सेक्शन है, ठीक है, तो सामान्य जो है आपको 21 से 35 साल रखी गई है। पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो 21 से 37 साल है। तो ऐसे ऐसे करके बाकी की कैटेगरी की इन्फॉर्मेशन भी आप लोग इसमें देख लीजिए। नीचे आपको फॉर्म का फॉर्मेट है दे दिया गया, इस फॉर्म को आप लोग यहाँ पे पूरा फिल कर लें और इस डॉक्यूमेंट को आपको जो है ऑफलाइन मोड में सबमिट करना होगा।
लास्ट डेट मैं आपको यहीं पे बता देता हूँ, 18 सितंबर आवेदन करने की आपके यहाँ पे लास्ट डेट रहेगी। और यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है आपको डॉक्यूमेंट्स के साथ निबंधित डाक या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी सह मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी इस पते पर आपका आवेदन जो है पहुंच जाना चाहिए 18 सितंबर शाम के 5 बजे तक। और यहाँ पे जो आपका एनवलप रहेगा, ठीक है, जो आपका लिफाफा रहेगा, लिफाफे में आपको इस तरीके से विज्ञापन की संख्या, पद क्रमांक संख्या, पद का नाम, आवेदक का नाम और पता, ये सब चीज़ें आप लोगों को मेंशन करना होगा। बाकी आप लोग पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसको रीड कर लेना। अभी मैं आपको बता भी दूंगा नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा। इसमें डिमांड ड्राफ्ट भी आपको पे करना है, फीस का पेमेंट, तो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी कोडरमा, तो इसके नाम से डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवा के लेकर आना है। आप लोग अपनी कैटेगरी हिसाब से, आपकी जो भी कैटेगरी है उस हिसाब से फ़ीस देख लीजिए कितनी फ़ीस का ये डिमांड ड्राफ्ट आपका बनेगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट्स और ये डिमांड ड्राफ्ट, ये सभी जानकारी आपको ऑफलाइन आपको पते पर आपको यहाँ पे सेंड कर देनी है। इसके बाद देखिए ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप लोग इसको ओपन कर लेना और रिक्रूटमेंट के सेक्शन में चले आना। यहाँ पे एक मोर का ऑप्शन भी दिया गया है, ठीक है, एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ। मोर के ऑप्शन में आप लोग यहाँ पे आएंगे, देखिए मोर के ऑप्शन में तो नहीं है, यहाँ पे आप लोग होम वाले सेक्शन में आ जाना, ठीक है। या फिर दोस्तों आप कुछ भी नहीं करना, सिर्फ गूगल पे जाके कोडरमा या आप लोग टाइप करके सर्च कर लेना। टाइप करते ही सर्च करेंगे, नीचे आप लोगों को यहाँ पे आ जाना है। देखिए कोडरमा यहाँ पे लिखा है, यहीं के नीचे लिखा है रिक्रूटमेंट, इसी पे डायरेक्टली आप लोग क्लिक कर देना। जो मैंने आपको पेज बताया उसी पे आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे और फिर सबसे नीचे आप लोग यहाँ पे आ जाना। यहाँ पे लिखे लिखा है रिक्रूटमेंट नोटिस, तो इस पे आप लोग क्लिक कर देंगे, आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। देखिए इस पर पे मैं क्लिक कर देता हूँ, क्लिक करने के बाद डाउनलोड कर लेता हूँ। देखिए ये वही नोटिफिकेशन है जो मैंने अभी आपको रीड करके बताया। तो इन्फॉर्मेशन जो भी थी मैंने कवर की, जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को शेयर भी कर देना आपके व्हाट्सअप में और जितने भी आपके व्हाट्सअप के ग्रुप्स हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे और वैकेंसी के डिटेल आगे आपको मिलने वाली है। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.